बेसिकली आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C++ के अंदर constructor क्या होता है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार, आपको इस वीडियो को स्किप तो ना ही करना चाहिए। और बेसिकली इससे प्रीवियस वाले वीडियोज़ को अभी तक आपने चेकआउट नहीं किया है तो काइंडली जाके करें, क्योंकि उसके अंदर मैंने कुछ C++ का बेसिक कवर कर रखा है जो आपको बेसिकली एडवांटेज होगा ही उसको देख के आपको, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपको बेसिकली टाइम वेस्ट कर रहे हो या फिर कुछ ऐसा, बिल्कुल नहीं है। आपको उस वीडियो को चेकआउट करना चाहिए। मैंने opps पे सीरीज़ को स्टार्ट कर दिया C++ के अंदर, तो बेसिकली उसी में से बात करने वाले हैं constructor क्या होता है। देखो constructor क्या होता है। Constructor in C++ is special method that is automatically called when an object of a class is created. Simple. Constructor क्या होता है कि C++ के अंदर एक स्पेशल मेथड होता है और वो क्या करता है कि ये ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है जब भी हम class को क्रिएट करते हैं, class के ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं तब ये ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है। कुछ और जान लेते हैं इसके बारे में, ठीक है। इसका जो नाम होता है ना वो सेम नाम होता है class के नेम के इक्वल। जैसे class का नाम है सिंपल आपका कार, ठीक है, तो बेसिकली आपके constructor का नाम भी क्या होगा, कार ही होगा, ठीक है। ऑलराइट, और इसके अंदर क्या है कि यार आप इसमें इसका कोई रिटर्न टाइप नहीं होता है और ये पैरामीटराइज्ड और नॉन पैरामीटराइज्ड दोनों टाइप के हो सकते हैं, ठीक है। It use to initialize class level variables. अब ये सारी चीज़ें क्या है इसको मैं एक्चुअल अभी आपको बताऊंगा, don't worry. तो बेसिकली सबसे पहले इसका सिंटेक्स देख लेते हैं। सिंटेक्स की बात की जाए तो मैं डायरेक्टली इसका एक प्रोग्राम बना के आप लोगों को दिखा देता हूँ ताकि यार बाद में कोई प्रॉब्लम ना रहे इसके अंदर, इसके रिगार्डिंग, ठीक है। टाइप्स की भी बात करेंगे लेकिन उससे पहले एक प्रोग्राम यहाँ पे देखते हैं। देखो हैश इंक्लूड, इसी के साथ साथ आई स्ट्रीम सिंपल, ठीक है, ऑलराइट। और इसके अंदर using name space and std simple, ठीक है। और इंटीजर मैन, इसके अंदर मैं जाऊंगा और ये अभी तक मेरा बेसिक ये जो मैन function है ये क्या कर रहा है, रिटर्न जीरो कर रहा है, सिंपल, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। I hope ये चीज़ क्लियर हो गई क्योंकि बेसिकली बेसिक टेम्पलेट है, इससे ज़्यादा कुछ है ही नहीं है। मैं सबसे पहले करता क्या हूँ, यहाँ पे आके एक class क्रिएट करता हूँ। बेसिकली class को क्रिएट करने के लिए सिंपल class का कीवर्ड लिखना होता है। मैंने बताया था इससे जस्ट प्रीवियस वाले वीडियो में बताया था और उससे भी प्रीवियस वाले वीडियो के अंदर मैंने कवर किया था कि यार class आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। सिंपल class मैंने कीवर्ड लिखा, मैं सिंपल एक class का नाम लिखता हूँ लाइक my class, simple, ठीक है। या फिर मैं चलो my class ही लिख देता हूँ यार। और इसके अंदर आपको करली ब्रेसेस देना है, यहाँ पे आपको सेमी कोलन प्रोवाइड कर देना है, ठीक है। सेमी कोलन आपको प्रोवाइड करना है, यहाँ पे आपको स्किप नहीं करना है। ये सारी चीज़ें मैं जैसे बता रहा हूँ वैसे एज it is आपको करते जाना है। class लिखा, class का बेसिकली आपको नाम लिखना है, ठीक है। class का कीवर्ड और class का नाम, ये बेसिकली आपकी class क्रिएट हो चुकी है। अभी हम क्या करेंगे, एक पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर लगाते हैं। और ये मैंने बताया था ये कुछ प्रोटोटाइप बेसिकली होते हैं आपके एक्सेस स्पेसिफायर, तीन टाइप्स के होते हैं, publicly, protected and private. Simple, ये तीन टाइप के होते हैं। बेसिकली पब्लिक का मैं यूज़ कर रहा हूँ ताकि मैं जो भी कोड इसके अंदर राइट करूँ वो स्कोप के बाहर भी उसको यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। कुछ इस टाइप से मान लो, और पब्लिकली मैं इसको यहाँ पे डिफाइन कर दिया। इसके अंदर मैं करूँगा क्या, इसके अंदर सबसे पहले मान लो कि मुझे constructor क्रिएट करना है। तो गाइज अगर आपको constructor क्रिएट करना है तो आप कैसे करोगे, मैंने कमेंट कर दिया constructor यहाँ से स्टार्ट होगा। देखो जो बेसिकली आपका माई class है, सिंपल सेम नेम, मैंने क्या बताया, जो भी आप constructor क्रिएट करोगे उसका सेम नेम होगा, class का जो भी नेम है उसके अकॉर्डिंग जो class का नेम है वही नेम होगा सिंपल आपका constructor का, ठीक है। इसके अंदर मैं जाके करूँगा क्या, सी आउट, एंड इसके अंदर जाके मैं करूँगा क्या, EXCELLENT कोड विद, मैं यहाँ पे AJ प्रिंट कर सकता हूँ एंड मैं यहाँ पे एक एंडल भी लगा सकता हूँ और मैं इसी के साथ साथ सेमीकोलन प्रोवाइड कर सकता हूँ, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सा था यार, ये बेसिकली आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर हम एक चीज़ और लगा सकते हैं जो बेसिकली आपको कुछ इस टाइप से बेसिकली पैरामीटराइज भी होते हैं, नॉन पैरामीटराइज, ये समझ लो कि यार आपका एक function ही है, ठीक है। अब इसको कॉल वगैरह कहाँ पे करना है, क्यों करना है, ये इसको कोई नीड नहीं है। सिंपली जब भी हम class का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे ना तब ये ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट कॉल हो जाएगा, इसको कोई नीड नहीं है कॉल करें। तो बेसिकली ये बहुत ही सिंपल सा है और मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं हम, माई class का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं जो बेसिकली मेरी ये माई class है, इसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा एक obj1 नाम से, बस इतना करना है। इसी के साथ साथ मैं अगर इस प्रोग्राम को यहाँ पे आके सिंपली रन करता हूँ तो मेरे सामने आउटपुट के अंदर क्या आता है वो देखने लायक चीज़ होगी। जो भी मेरा data type है, डेटा है वो EXCELLENT कोड विद AJ मेरा प्रोग्राम के अंदर वो आ जाएगा, ठीक है। तो यार आप नोटिस कर ही सकते हो मेरे पास यहाँ पे ऑलराइट, इसको मैं अगेन रन करूँगा, शायद ये प्रोग्राम चला नहीं। अब ये मेरा प्रोग्राम यहाँ पे चल रहा है और अब आप नोटिस करना यहाँ पे मेरे पास प्रिंट हो जाएगा excellent code with AJ, simple, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा था। हमने क्या किया यार, हमने सिंपल एक class क्रिएट की, इसके अंदर एक्सेस स्पेसिफायर को मैंने यहाँ पे टाइप किया, जो भी पब्लिक प्राइवेट प्रोटेक्टेड है जो भी, और इसी के साथ साथ मैंने इसके अंदर क्या किया है कि एक constructor पास किया, constructor क्रिएट किया है और मैंने इसको इसके अंदर कुछ कोड लिखा है जो एग्जीक्यूट होना है रन करते टाइम। और इसको मैंने इस मेन मेथड के अंदर मैंने क्या किया, जो मेरा class है ना, माई class है, इसका जो भी एक ऑब्जेक्ट है वो मैंने क्रिएट किया। इसको मैंने यहाँ पे क्रिएट बेसिकली इसको मैंने कॉल किया ही नहीं, ये बाय डिफ़ॉल्ट कॉल हो गया है सिंपल, ठीक है। तो इस ऐसी फंक्शनलिटी हम क्या कर सकते हैं, ऐसी फंक्शनलिटी को हम यहाँ पे पास कर सकते हैं, ठीक है। अब यार ये बेसिकली आपको तीन टाइप के constructor होते हैं यार, आप चार चार भी बोल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि बेसिकली इसके अंदर तीन टाइप के बेसिकली Constructor ज़्यादा माने गए हैं, ठीक है। कौन कौन से है वो? सबसे पहले होता है आपका डिफ़ॉल्ट Constructor, then होता है आपका पैरामीटराइज Constructor, ठीक है, एंड थर्ड होता है वो कॉपी। नॉर्मलाइज भी कर सकते हो। मैं तीन आपको सजेस्ट करूंगा, कॉपी, पैरामीटराइज्ड एंड डिफ़ॉल्ट। सबसे पहले डिफ़ॉल्ट, सेकंड पैरामीटराइज्ड एंड आप कॉपी Constructor को भी नोट डाउन कर लें, मेरी बात को ध्यान से सुनना। ये तीन पैरामीटराइज बेसिकली सॉरी एक तीन टाइप के Constructor होते हैं, ठीक है। नोट डाउन कर लेना यार इसको, और आप एग्जाम के अंदर ये लिख सकते हो कि तीन टाइप के Constructor एग्जिस्ट करते हैं C++ के अंदर, डिफ़ॉल्ट, पैरामीटराइज्ड एंड कॉपी। सबसे पहले मैंने डिफ़ॉल्ट आपको बता दिया। डिफ़ॉल्ट Constructor का मतलब इतना सा है कि ये क्या करता है और क्या नहीं करता है। मान लो कि ये कुछ यहाँ पे कोड मैंने यहाँ पे लिखा है, ये बेसिकली आपका डिफ़ॉल्ट Constructor ही है, ठीक है। अगर बात की जाए पैरामीटराइज Constructor की तो उसका प्रोग्राम क्या होगा, लेकिन उस वो होती क्या है, वो सारे वो चार्ज वो किसको बोलते हैं भाई पैरामीटराइज Constructor? देखो, the constructor with parameter is called parameterise constructor. मतलब आप पैरामीटर के साथ Constructor को क्रिएट कर दोगे ना तो वो हो जाएगा आपका पैरामीटराइज Constructor, सिंपल, ठीक है। मतलब क्या कि ये जो Constructor है इसके अंदर मैं कुछ पैरामीटर बेसिकली कुछ इसके अंदर पैरामीटर पास कर दूं, ठीक है, और फिर मैं उसको एग्जीक्यूट करवाना चाहूँ तो बेसिकली ये क्या हो जाएगा आपका पैरामीटराइज Constructor, आप इजीली इसको बोल सकते हो। एक छोटा सा प्रोग्राम देखते हैं यार इसका। बेसिकली मैं आपको बिल्कुल स्क्रैच से बताऊंगा सब कुछ। मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ, कंप्लीटली डिलीट कर देता हूँ, और मैं यहाँ पे करता क्या हूँ, अगेन वो फाइल लिखता हूँ। एंड मुझे पता है थोड़ा बोरिंग टाइप होगा, लेकिन यार प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। यूजिंग नेम स्पेस, और मैंने यहाँ पे नेम स्पेस की स्पेलिंग गलत लिख दिया, SPAC space STD, इसी के साथ साथ इंटीजर मैन, जो बेसिकली मेरा मैन मेथड होगा। एंड रिटर्न मैं किस चीज़ को करूँगा यहाँ पे RETURN, return मैं यहाँ पे 0 कुछ इस टाइप से कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। और मैं सिंपल एक class क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, और इस class का नाम होगा बेसिकली एम्प्लॉय, सिंपल, ठीक है। और इसके अंदर मैं पब्लिकली क्या करूँगा, एक एक्सेस स्पेसिफायर पास कर दूंगा। इतना सभी को क्लियर है, I hope इतना सभी को क्लियर है। और मुझे यहाँ पे सेमीकोलन प्रोवाइड करना है, ठीक है, ये बेसिकली आपको करना ही पड़ेगा। सो गाइज मैं यहाँ पे आके पब्लिक है ना, इसके अंदर देखो सबसे पहले मुझे string को यहाँ पे पास करना है, हैश इंक्लूड एंड string को मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, सिंपल, ठीक है।
इसके अंदर देखना, सबसे पहले मैं एक मान लो कि एक string टाइप से string data type ले रहा हूँ जिसके अंदर मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लूँगा और बेसिकली जो वेरिएबल होगा string, और इस यहाँ पे मैं सबसे पहले नेम, बेसिकली एम्प्लॉय है उसका नाम क्या है, ठीक है, नेम मैं पास कर देता हूँ। string अगेन मैं ले रहा हूँ, इसको मैं बेसिकली जॉब पास करूँगा कि भाई उसकी जॉब क्या है, ठीक है, मैं इसको जॉब पास कर दूंगा, ठीक है। और बेसिकली एक string मैं यहाँ पे और ले लेता हूँ इसी के साथ साथ, या फिर मैं एक इंटीजर ले लेता हूँ, not string. सबसे पहले मैं जानूंगा कि यार उसकी एज क्या है, मान लो, ठीक है। बस इतना सा कंसेप्ट है। मैंने पब्लिकली एक एक्सेस स्पेसिफायर लगाया, इसके अंदर मैंने अनाउंस किया कि यार string name, string job and integer age, ये मैंने बहुत ही ज़्यादा बार बता चुका है। बेसिकली डेटा टाइप्स में यहाँ पे variables क्रिएट किए हैं और इससे ज़्यादा मैंने कुछ किया नहीं है, ठीक है। चलो इतना मेरा काम कंप्लीट हो चुका। अब मुझे क्रिएट करना है सिंपल एक constructor सिंपल, ठीक है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे जाके करूँगा क्या, आपको मैंने बताया कि जो आपका class का नाम होगा वो ही आपको constructor होगा, बेसिकली वही आपका constructor माना जाएगा। तो सिंपल मैं यहाँ पे एम्प्लॉय कर देता हूँ, एम्प्लॉय सिंपल, ठीक है। और आपको class के अंदर तो ये पैरेंथेसिस देने की कोई नीड नहीं थी, लेकिन जब भी आप constructor पास करोगे, क्योंकि यार constructor होता क्या है, पैरामीटराइज भी होता है, नॉन पैरामीटराइज भी होता है, मतलब ये हमको देना पड़ेगा सिंपल ये वाला, ठीक है। इसके अंदर हम देखो क्या करेंगे, इसके अंदर हम पैरामीटराइज constructor देख रहे हैं ना, तो सबसे पहले मैं करूँगा क्या, यहाँ पे आके मान लो कि मैं यहाँ पे आऊँ, यहाँ पे आके बेसिकली मैं एक string पास कर दूँ एक्स एंड string पास कर दूँ मैं y and not you, basically मुझे y करना था, एंड मैं एक इंटीजर सिंपल z ले लूँ। तो बेसिकली मैं अब करूँगा क्या, इसके अंदर मैंने पैरामीटर को तो मैंने पास कर ही दिया, अब मैं यहाँ पे करूँगा क्या, जो बेसिकली मेरा नेम है ना उसके अकॉर्डिंग मैं कर दूंगा एक्स को, ठीक है, और जो बेसिकली मेरी जॉब है उसके अकॉर्डिंग मैं वाई को कर दूंगा, एंड इसी के साथ साथ जो मेरा एज होगा उसको मैं यहाँ पे जेड के अंदर असाइनमेंट operator लगा के मैं इसको इंक्लूड कर लूँगा, ठीक है। और बस इतना सा करना है, सेमीकोलन मुझे यहाँ पे प्रोवाइड कर देना, सेमीकोलन आप प्रोवाइड करते रहिए सिंपल, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मुझे करना ये है, सबसे पहले मैं एक काम करूँगा, ये जो class है एम्प्लॉय, ये तो एक constructor है, ये जो एम्प्लॉय नामक एक मेरे पास class मैंने क्रिएट की है, इसका मैं सबसे पहले ऑब्जेक्ट क्रिएट करूंगा। मैं दो ऑब्जेक्ट क्रिएट करूंगा। और बेसिकली मैंने आपको बताया था कल परसों वाले वीडियोस के अंदर कि multiple object एक सिंगल यूनिट का आप कैसे क्रिएट कर सकते हो। सिंगल यूनिट का मतलब यहाँ से class से है, मतलब एक class का आप multiple object कैसे क्रिएट कर सकते हो, ये मैंने आप लोगों को बताया था। तो बेसिकली इसमें आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। I think यार आपने उन लोगों ने और ज़्यादा प्रैक्टिस की होगी उस पर, ठीक है। तो बेसिकली उसी को थोड़ा एडवांस लेके जाते हैं। यहाँ पे जो मेरे एम्प्लॉय है सिंपल, जो मेरा एम्प्लॉय है उसका एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर दो, ऑब्जेक्ट वन। इसके अंदर मान लो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले उस एम्प्लॉय का नाम है राहुल सिंपल, ठीक है, और not Rahul, basically Rahul उसका एम्प्लॉय का नाम है, ठीक है। और उसी के अंदर मैं करूँगा क्या, उसी के अंदर मैं बेसिकली यहाँ पे आके वो जॉब कौन सी कर रहा है भाई वो आप डाल दो। तो मान लो ये वो एक वेब डिजाइनर है सिंपल, ठीक है, और उसी के हिसाब से उसके 24 है सिंपल, ठीक है। तो बेसिकली मैंने कुछ इतना इसके अंदर मैटर डाल दिया है। मैं इसको यहाँ पे कम्प्लीटली 2 टाइम्स कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। तो ऑब्जेक्ट ये मेरा 2 रहेगा, इसी के साथ साथ जो राहुल है इसके मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अंकित, एंड ये बेसिकली काम करता है बेसिकली वेब बैक एंड, कुछ भी कर दो आप बैक एंड का, ठीक है। और आप यहाँ पे 24 की जगह 28 इजीली पास कर दो, मैं बेसिकली 22 कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ भी कर सकते हो आप पे है, लेकिन हम तो एक डेमो देख रहे हैं, ठीक है। अगर आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करोगे तो आप तो बेसिकली जो रियल है वो देना पड़ेगा ही। तो Constructor की बातें कर रहे हैं अभी, तो देखो सी आउट, और यहाँ पे मैं इसको कैसे प्रिंट करूँगा, ठीक है। तो बेसिकली बहुत ही सिंपल है यार, अभी इसको कैसे प्रिंट कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं अभी करूँगा क्या, जो सी आउट है मेरा इसके अंदर जाके मैं करूँगा क्या, इसके अंदर जाके जो ऑब्जेक्ट 1 है इसके अंदर जो बेसिकली होगा आपका राहुल, not Rahul, simple आपका नेम्स सिंपल वो प्रिंट कर दो। अगेन आपको आप ऐसे डाल दो your name is, ठीक है, एंड यहाँ पे, या फिर मैं इतना कुछ लिखता नहीं हूँ, बेसिकली कंकेटिनेशन में ज़्यादा कुछ करवाऊंगा नहीं। तो मेरा ऑब्जेक्ट 1 है ना, जो ऑब्जेक्ट 1 डॉट इसका जो भी नेम्स है वो पास कर दो, ठीक है। इसके अंदर जाओ अगेन ऑब्जेक्ट, और मैं यहाँ पे थोड़ा स्पेस दे देता हूँ, एंड यहाँ पे जाके मैं करूँगा क्या, जो ऑब्जेक्ट 1 अगेन है डॉट उसके अंदर जो भी आपका जॉब वाला फील्ड है उसको आप अप्लाई कर दो। एंड अगेन मैं थोड़ा यहाँ पे जाके उसकी एज को प्रिंट करना चाहूँगा, तो ऑब्जेक्ट 1 सिंपल, ठीक है, डॉट, और मैं यहाँ पे जाके करूँगा क्या, जो बेसिकली मैं कर दूंगा गाइस यहाँ पे एज, ठीक है, बस इतना करना है। और इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे एक एंडल को पास कर दूंगा। तो मैंने एक एंडल लगा दिया सिंपल, और मैं यहाँ पे सेमी कॉलन प्रोवाइड कर देता हूँ। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे कुछ ऐसे इसको टाइप कर लेता हूँ, इसको मैं मल्टी टाइम्स कॉपी करूँगा एंड 2 एंड यहाँ पे मैं आके 2 पास कर दूंगा, एंड इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे 2 को भी पास कर दूंगा। कोड को करते हैं सेव है यहाँ पे आके, और इसका हम आउटपुट देखते हैं कि आउटपुट क्या आता है। कोड को मैंने यहाँ पे रन किया तो बेसिकली मेरे सामने क्या प्रिंट होता देखते हैं। देखो इसके अंदर मेरे पास क्या आ रहा है, राहुल वेब डिजाइनर, और बेसिकली ये इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने इसके बीच में स्पेस तो दिया नहीं। तो अब मैं थोड़ा स्पेस दिया, कोड को मैंने सेव किया, अगेन मैंने इस कोड को यहाँ पे आके रन किया, ठीक है। और मैंने इस कोड को प्रॉपरली रन किया तो मेरे सामने क्या आएगा, जो यही डेट आएगा, थोड़ा स्पेस मिल जाएगा 24। और ये जो वेब डिज़ाइनर आप नोटिस कर सकते हो, Rahul web designer 24, web backend 22। Basically हम Constructor के अंदर कुछ आर्गूमेंट या फिर कुछ पैरामीटर बोल सकते हो वो पास कर पा रहे हैं। तो बेसिकली ये होता है आपका पैरामीटराइज्ड Constructor, ठीक है। तो I hope यार आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर अभी भी आप लोगों को कुछ डाउट्स है इसके रिगार्डिंग तो मुझे कमेंट करें, ठीक है। अब अगर आपको कॉपी Constructor की बात बता रही हो तो कॉपी Constructor गाइज हम देखेंगे यहाँ पे आके। बेसिकली अभी मैं आपको बता देता हूँ यार कॉपी Constructor भी क्या होता है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखो हम क्या करेंगे, class का नाम सेम रखेंगे, जो बेसिक फंक्शनलिटी है इसकी उसको हम हटा देते हैं। कॉपी Constructor की यहाँ पे डेफिनेशन की बात की जाए तो ये क्या कर सकते हैं यार, हम क्या कर सकते हैं, पैरामीटराइज को कॉपी कर सकते हैं कोई दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ, ठीक है। तो वो ही आपका होता है यहाँ पे कॉपी Constructor. इसको मैं यहाँ पे 1 सेकेंड, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ कम्प्लीटली को, ठीक है। इसको मैं इतना कम्प्लीटली डिलीट कर देता हूँ, प्योर स्क्रैच से देखेंगे सारी चीज़ें। तो बस ये सिंपल सा आपका एक प्रोग्राम है, मैंने class क्रिएट कर रखी है और इसी के साथ साथ मैं एक इंटीजर और मेन मेथड मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर दूंगा, सिंपल है। चलो, और I hope बहुत ही सिंपल सा था और आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सो ऑलराइट, बेसिकली मैंने यहाँ पे इंटीजर मैन और इस टाइप से कुछ करना नहीं था, और मैं यहाँ पे एक सेमीकोलन प्रोवाइड करूँगा सबसे पहले। अब इंटीजर मैन एंड यहाँ पे जाके रिटर्न क्या कर रहा है, RETURN, spelling perfect लिखनी है बस, रिटर्न 0 आप यहाँ पे कर दो, ठीक है। और मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सेट कर लेता हूँ। तो गाइस कॉपी Constructor की बात की जाए ना तो कॉपी Constructor कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं, हम क्या करेंगे यहाँ पे आके, बेसिकली मैं यहाँ पे एक इस class का नाम अलग कर दूंगा। मान लो मैं रेस्टेंगल या फिर रेस्टेंगल नाम से मैं class क्रिएट कर रहा हूँ, रेस्टेंग सिंपल, ठीक है। ऑल राइट, और इसी के अंदर हम करेंगे क्या, सबसे पहले तो एक एक्सेस स्पेसिफायर को ऐड करेंगे, लाइक पब्लिक हो, सिंपल, ठीक है। इसके अंदर जाके सबसे पहले क्या करेंगे, एक इंटीजर टाइप से हम डेटा एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे, एरिया, सिंपल, ठीक है। Not area, simple, मुझे एरिया क्रिएट करना था, ठीक है। और हम क्या करेंगे यहाँ पे अभी करेंगे Constructor कॉल। तो जो मेरा रिएक्ट है, बेसिकली रिएक्ट RECT जो भी है उसको आप क्या करो, उसके अंदर कुछ हम आर्गुमेंट पैरामीटर पास करेंगे, लाइक हाइट हो गई एंड इंटीजर इसकी जो भी WIDTH simple width हो गई, सिंपल, ठीक है। मैं इसके अंदर दो आर्गुमेंट पास किए, इंटीजर हाइट एंड स्पेलिंग मैंने I hope ये सही नहीं लिखी है, HEIGHT simple, ठीक है। अभी स्पेलिंग परफेक्ट है। रिएक्ट के अंदर मैंने दो यहाँ पे data type पास किए हैं। इसके अंदर मैं जाऊँगा, इसके अंदर जाके मुझे क्या करना है, सबसे पहले जो मेरा एरिया होगा ना, जो मेरा एरिया होगा उसके इक्वल जो भी हाइट है सिंपल, और जो भी हाइट है उसको मल्टीप्लाई करके not plus आप मल्टीप्लाई करके क्या कर दो, उसको विड्थ के हाइट को और विड्थ को आप मल्टीप्लाई करके एरिया के अंदर पास कर दो। इस कोड का सिंपल सा मतलब ये है। और इसी के अंदर मैं इसको यहाँ पे सेमीकोलन प्रोवाइड कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको कुछ ऐसे करूँगा, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा था और I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो यार आप यहाँ पे सेमीकोलन प्रोवाइड कर दो ताकि एरर ना आए बाद में। अब मैं करूँगा क्या, इसके अंदर हमको आना है सिंपल मैन मेथड के अंदर सिंपल, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब गाइस बहुत ही सिंपल है, हम एरिया को प्रिंट करेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, देखो आपको मैं बताता हूँ। हम क्या करेंगे यहाँ पे आके सबसे पहले जो बेसिक मुझे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, तो जो बेसिकली आपका 1 सेकेंड क्या हो गया, जो आपका रेक्ट है, जो बेसिकली मेरी एक class है रेक्ट नाम से, RECT rect नाम से मेरी एक class है, और इसके अंदर मैं करूँगा क्या, रेक 1, और इसके अंदर मैं मान लो कि दो आर्ग्यूमेंट पास कर दूँ, लाइक 10 एक इसकी हाइट है एंड 20 इसकी विड्थ है, सिंपल कुछ ऐसा मैं कर दूँ। इसके अंदर मैं क्या करूँ, एक function को पास कर दूँ अभी सिंपल, ठीक है। तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ, देखो मैं यहाँ पे एक function चला रहा हूँ। function मैंने बताया था यार क्या होता है, वॉइड डिस्प्ले सिंपल। इसके अंदर जाके वॉइड का यूज कर रहा हूँ ताकि इसका कोई रिटर्न टाइप ना रहे, और इसी के अंदर मैं सी आउट कर दूंगा, सी आउट सिंपल। इसके अंदर जाके एरिया ऑफ सिंपल, ठीक है, एरिया ऑफ रेक्टेंगल सिंपल, ठीक है। और इसके अंदर मैं इंसर्शन operator लगाई, जो भी मेरा एरिया आएगा उसको मैं यहाँ पे पास कर दूंगा सिंपल, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे इजीली पास कर दूंगा एंड मैं यहाँ पे एंडल भी लगा सकता हूँ यार, और शायद ये स्पेलिंग सही है या गलत देखना पड़ेगा, स्पेलिंग सही है। और हम क्या करेंगे, यहाँ पे एरिया पास कर सकते हैं, not area, यहाँ पे मैं एंडल पास कर दूंगा सिंपली, ठीक है, परफेक्टली। तो बेसिकली मैंने इसके अंदर एरिया पास कर दिया और ये कंटिन्यूएशन सही नहीं हुआ गाइज अभी, तो कोई नहीं, सी आउट हम कर लेंगे अभी। तो आप समझो कि ये परफेक्टली कोड है और इसी के अंदर हम कुछ मान लो कुछ इस टाइप से कर रहे हैं इसको, C out area area simple, ठीक है। और इसके अंदर हम क्या करेंगे, जब मैंने एंडल लगाया है यहाँ पे, अब देखो बेसिकली मैं यहाँ पे जाऊँगा, इसी के अंदर मैं अगर गाइज इसको प्रिंट करवाना चाहूँ तो मैं एक काम कर सकता हूँ यार, इस मेन function की कोई नीड ही नहीं है सिंपल। मैं यहाँ पे जाके अगर सी आउट का जो बेसिकली रैक रे वन है, सिंपल एक ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर जो भी इसकी हाइट है सिंपल है ना, जो भी इसकी हाइट है और जो भी इसकी विड्थ होगी उसको मैं यहाँ पे इजीली पास कर सकता हूँ परफेक्टली। सो गाइज मैं एक काम कर सकता हूँ, सबसे पहले जो मेरा बेसिकली यहाँ पे आके एक function क्रिएट कर सकता हूँ, इसके अंदर void display, simple 1 second display, इसके अंदर वो function चल जाएगा क्योंकि बाहर तो इसको हम एक्सेस नहीं कर पा रहे थे। तो सी आउट एंड मैं यहाँ पे जो भी मेरा वेरिएबल है इसको मैं यहाँ पे पास कर दूंगा एंडल, ठीक है, सिंपल। और बेसिक था इतना, और ये समझ में आ गया होगा आप लोगों को, बहुत ही सिंपल सा था। और मैं यहाँ पे नोट एंडल मुझे लगाना पड़ेगा, एंडल सिंपल, ठीक है। और मैंने यहाँ पे एंडल को पास कर दिया। तो अब मुझे क्या करना है गाइज, यहाँ पे आके सबसे पहले मान लो कि ये जो कोड है ना, अब मुझे इसका मैंने एक are basically object भी क्रिएट कर लिया, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, जो बेसिकली मेरा RE1 मतलब जो मेरा ऑब्जेक्ट है उसको मैं यहाँ पे जो मेरा function मैंने अभी क्रिएट किया डिस्प्ले, उसको मैं यहाँ पे कॉल कर दूंगा सिंपल, ठीक है। क्या होता है, चलो कोड को रन करके देखते हैं यार एक बार, तो क्या प्रॉब्लम आती है इसके अंदर, सिंपल, ठीक है। हम यहाँ पे देख पा रहे हैं यहाँ पे 200 बेसिकली मेरे पास क्या मिल रही है, ये मेरे पास क्या मिल रहा है, बेसिकली मुझे कुछ कोड मिल रहा है, ठीक है। तो यार आप नोटिस कर सकते हो, आप इजीली इस चीज़ को गेट कर पा रहे हो कि मुझे 200 क्या मिला, इसका कम्प्लीटली रेक्टेंगल मिल चुका है, ठीक है। तो इस टाइप से हमने क्या किया कि कॉपी किया यार एक constructor के अंदर दूसरा constructor, ठीक है। तो ये बेसिकली बहुत ही सिंपल सा था, मैंने कॉपी करके आप लोगों को बताया। तो बेसिकली हमने क्या देखा, constructor क्या होते हैं, constructor कितने पार्ट्स होते हैं, कैसे काम करता है, डिफॉल्ट constructor क्या होता है, पैरामीटराइज्ड क्या होता है, कॉपी constructor क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। तो बेसिकली आज इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस, और बेसिकली कोई भी इसकी रिगार्डिंग क्वेरी हो तो मुझे कमेंट कर देना। So thank you guys so much, take care, bye bye.